नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। शरीर के सभी अंगों को सुचारू रूप से काम करने के लिए oxygen की ज़रूरत पड़ती है। शरीर में यह oxygen खून के माध्यम से सभी अंगों तक पहुंचता है, इसलिए खून में अगर oxygen की कमी हो जाए तो इससे शरीर के विभिन्न अंगों के विकास पर बुरा प्रभाव पड़ता है। इसके लिए ज़रूरी है कि हम अपनी डाइट में ऐसे फूड्स को शामिल करें जो खून में oxygen की मात्रा को बढ़ाने का काम करते हैं। आज हम आपको कुछ ऐसे ही फूड्स के बारे में बताने जा रहे हैं जिनका इस्तेमाल आपके खून में oxygen की मात्रा को बढ़ाकर आपको सेहतमंद रखने में मदद करता है। आम, नींबू, तरबूज, पपीता और अजमोद ये ऐसे फल हैं जो हमारी किडनी को साफ रखने में मदद करते हैं। विटामिन से भरपूर ये फल हमारे खून में oxygen की मात्रा को बढ़ाने में भी सहायक होते हैं। तरबूज में भारी मात्रा में फाइबर पाया जाता है। इसके अलावा इसमें लाइकोपेन, बीटा कैरोटीन और विटामिन सी भी भरपूर मात्रा में पाया जाता है। इसका सेवन शरीर में जल की मात्रा को भी संतुलित रखता है। अंकुरित अनाज फाइबर के भरपूर स्रोत होते हैं। ये रक्त में oxygen बढ़ाने के बेहतर विकल्पों के तौर पर भी इस्तेमाल किए जाते हैं। इसके साथ ही एवोकेडो, किशमिश, खजूर, अदरक और गाजर भी शरीर में oxygen पहुंचाने के लिए सबसे उपयुक्त उपचार है। इनमें एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में पाई जाती हैं। ऑर्गेनिक जिलेटिन में कैल्शियम और आयरन की भरपूर मात्रा पाई जाती है। इसमें पर्याप्त मात्रा में फाइबर भी पाया जाता है। यह शरीर में oxygen की मात्रा बढ़ाने का सबसे बेहतरीन उपाय होता है। शतावरी, जलकुंभी और समुद्री शैवाल भी खून में oxygen की मात्रा बढ़ाने में काफ़ी मददगार हैं। इन खाद्य पदार्थों का सेवन शरीर में रक्त के माध्यम से oxygen की आपूर्ति निश्चित करते हैं। विशेषज्ञों के मुताबिक शरीर में oxygen की मात्रा 90% से कम होने पर यह अंगों पर बुरा प्रभाव डालना शुरू कर देता है। इसकी पूर्ति के लिए आवश्यक खाद्य पदार्थों का नियमित सेवन बेहद जरूरी है। तो दोस्तों, ये थी आज की जानकारी शरीर में oxygen की मात्रा को निश्चित करने के बारे में। उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी, तो अपने दोस्तों मित्रों के साथ भी इसको शेयर कीजिए ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। आप अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।